बच्चों, पिछले अध्याय में हमने देखा कि किस प्रकार एक व्यापारी अपने व्यापारिक सौदों को याद रखने के लिए अलग-अलग तरह से लेखे करता है। ये लेखे किस तरह से किए जाएं, किस प्रणाली पर आधारित हो, व्यवहार या इनकी प्रकृति के अनुसार इनका वर्गीकरण कैसे किया जाए, इन सब बातों को जानने के लिए हम देखेंगे लेखांकन की प्रणालियाँ। लेखांकन की प्रणालियों के अंतर्गत हम देखेंगे कि लेखा करने के कौन-कौन सी विधियाँ, कौन-कौन सी प्रणालियाँ होती हैं, इनके लाभ क्या होते हैं, इनकी विशेषताएं क्या होती हैं, इनमें कौन-कौन से गुण दोष पाए जाते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें लेखांकन प्रणालियाँ आखिर है क्या, यानी कि इसके अर्थ की, तो सीधे-सीधे तौर पर हम समझ सकते हैं लेखांकन प्रणाली यानी कि लेखा करने की प्रणाली। व्यापारिक व्यवहार में हम देखते हैं कि एक व्यापारी रोज बहुत सारे सौदे करता है। कभी वो माल खरीदता है, कभी बेचता है, कभी उसका निर्माण करता है। अब अगर हम बात माल खरीदने या बेचने की करें तो वो कई लोगों से क्रय और विक्रय के सौदे करता है। यही सौदे कई बार वो उधार करता है तो कई बार नगद करता है। इसी व्यापारिक प्रक्रिया में बैंक संबंधी व्यवहार भी करता है। कभी बैंक में पैसा डालता है, कभी बैंक से निकालता है, कभी बैंकों से ऋण लेता है, ऋण का भुगतान करता है, ब्याज चुकाता है। ऐसे बहुत से कार्य बैंक से संबंधित भी करता है। एक व्यापारी जब उत्पादन कार्य करना प्रारंभ करता है तो फिर वो पूरी टीम के अंतर्गत कार्य करता है। इसके लिए उसको बहुत से व्यय करने पड़ते हैं। इन खर्चों को वो कैसे याद रखे, किस व्यक्ति को, अपने किस एम्प्लॉय को उसने कितना उसने खर्च किया, वेतन के रूप में, ब्याज के रूप में, मजदूरी के रूप में, कमीशन के रूप में, और ऐसे कई प्रकार के व्यय होते हैं जिन्हें हम प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष व्यय में विभाजित कर देते हैं। तो इतने सारे खर्च कैसे कोई व्यापारी याद रख सकता है? इसी तरह व्यापार में बहुत सारी आय भी होती है, अलग-अलग स्रोतों से आय होती है। तो किन स्रोतों से कितनी आय हुई ये कोई व्यापारी कैसे याद रख सकता है? इन्हीं सभी बातों को, इन पूरे व्यवहार को लेखाबद्ध करने के लिए हम जिन विधियों का, जिन प्रणालियों का प्रयोग करते हैं, वे सभी प्रणालियां ही लेखांकन की प्रणालियां कहलाती हैं।
अब अगर हम बात करें रिकॉर्ड को याद रखने की एक पद्धति की, तो हम ये कह सकते हैं कि वास्तव में लेखांकन की प्रणाली एक ऐसी प्रणाली है जिसको हम व्यापार में किए गए जो व्यवहार होते हैं उनका एक रिकॉर्ड रखने के लिए, चाहे वो क्रय विक्रय से संबंधित हो, अन्य किसी लेन देन से संबंधित हो, संपत्ति या दायित्वों से संबंधित हो, ओवरऑल सारी चीज़ों का रिकॉर्ड रखा जाता है लेखांकन प्रणाली के अंतर्गत। व्यापार के इस वित्तीय स्थिति की जानकारी के लिए लेखांकन की विभिन्न प्रणालियों के आधार पर लेखे करने जरूरी हो जाते। अब अगर हम बात करें इन लेखांकन प्रणालियों की, तो आइए इनके वर्गीकरण पर एक नज़र डालें। यहाँ हम देखते हैं कि लेखांकन की इन प्रणालियों को दो भागों में हम बांटते हैं। एक इंग्लिश सिस्टम जिसे हम आंग्ल पद्धति कहते हैं और दूसरा इंडियन सिस्टम जिसे हम भारतीय लेखा प्रणाली कहते हैं। सबसे पहले हम बात करें इंग्लिश सिस्टम की, तो इसके अंतर्गत तीन तरह की लेखांकन प्रणालियां हैं, जिसमें सबसे पहली प्रणाली आती है दोहरा लेखा प्रणाली यानी कि डबल एंट्री सिस्टम। दूसरी प्रणाली आती है इकहरा लेखा प्रणाली यानी कि सिंगल एंट्री सिस्टम और तीसरी प्रणाली आती है रोकड़ प्रणाली यानी कि कैश सिस्टम। आंग्ल पद्धति यानी कि इंग्लिश सिस्टम के अंतर्गत हम जिन प्रणालियों की बात करते हैं उनमें सबसे ज़्यादा प्रयोग में लाई जाने वाली या हम कहें सबसे महत्वपूर्ण, सबसे वैज्ञानिक प्रणाली जो है वो है दोहरा लेखा प्रणाली यानी कि डबल एंट्री सिस्टम। तो आइए सबसे पहले हम जानें कि डबल एंट्री सिस्टम यानी कि दोहरा लेखा प्रणाली क्या है। बात करें हम दोहरा लेखा प्रणाली के इतिहास की, तो यहाँ हम देखते हैं कि चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में इटली के ल्यूकस पैथियोली ने एक पुस्तिका लिखी और उसके अंतर्गत उन्होंने दोहरा लेखा प्रणाली के बारे में विस्तार से जानकारी दी कि वास्तव में ये पद्धति है क्या, कैसे हम इसका अनुसरण करें और इसके आधार पर हम लेखों को कैसे मैनेज करें। ये जो प्रणाली है इसे अंग्रेजी बही खाता प्रणाली के नाम से या फिर पाश्चात्य लेखा प्रणाली के नाम से भी जाना जाता है।
और देखा जाए तो वास्तव में ये लेखांकन की कोई नई प्रणाली नहीं है, काफ़ी लंबे समय से हम इसका प्रयोग करते आ रहे हैं। इसके बनाने के जो तरीके हैं, अगर हमको व्यवहारिक रूप से अगर हम उनको देखें तो हमको पता चलता है कि वास्तव में ये एक वैज्ञानिक प्रणालियाँ हैं जिसे सभी प्रकार के जो संस्थान होते हैं, चाहे वो छोटे संस्थान हो, मध्यम आकार के या फिर बड़े संस्थान, सभी इसको अपने लेखांकन प्रक्रिया में प्रयोग में ला सकते हैं। अब जैसे कि नाम से ही स्पष्ट हो जाता है, दोहरा लेखा प्रणाली यानी कि ये प्रणाली हमको बताती है कि प्रत्येक व्यवहार के या प्रत्येक व्यापारिक सौदे के दो पक्ष होते हैं। कैसे दो पक्ष होते हैं और इन दोनों पक्षों में हम कैसे लेखा करते हैं, इनको जानने से पहले आइए हम दोहरा लेखा प्रणाली की कुछ परिभाषाएँ देखें और इन परिभाषाओं के आधार पर दोहरा लेखा प्रणाली के अर्थ को, इसके विशेषताओं को और अच्छे से समझने का प्रयास करें।
दोहरे लेखे की प्रणाली डबल एंट्री सिस्टम को अंग्रेजी बही खाता प्रणाली या पाश्चात्य लेखांकन प्रणाली भी कह सकते हैं। यह लेखांकन की नई प्रणाली नहीं है। दोहरे लेखे प्रणाली के अनुसार बही खातों का लिखना चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में प्रारंभ हुआ। इटली के ल्यूकस पैसियोली ने एक पुस्तिका द कंप्यूसिस्ट ऑफ ने एक पुस्तिका लिखकर दोहरे लेखे की प्रणाली को समझाया। तब से यह प्रणाली प्रयोग में लाई जा रही है।
तो आपने देखा कि दोहरा लेखा प्रणाली के संबंध में विभिन्न विद्वानों ने जो परिभाषाएँ दी है, अपने जो विचार व्यक्त किया है, सभी ने ये माना है कि प्रत्येक व्यवहार के दो पक्षकार होते हैं या फिर प्रत्येक व्यापारिक सौदा दो पक्षों को प्रभावित करता है। तो ये यहाँ पर किन दो पक्षों की बात की जा रही है, अब हमको ये देखना है। यहाँ हम जिन दो पक्षकारों की बात कर रहे हैं उनको हम कुछ उदाहरण से समझें। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जब नॉर्मल एक व्यापारी व्यापार करता है तो वो किस तरह के व्यवहार करता है। एक उदाहरण स्वरूप, अगर वो माल खरीदता है, अब माल का खरीदना दो तरह से हो सकता है, या तो उधार माल खरीदेगा या फिर नगद माल खरीदेगा। पहला उदाहरण ले, अगर कोई व्यापारी नगद माल खरीदता है तो यहाँ पर हम देखते हैं कि नगद माल खरीदने की कंडीशन में दो पक्षकार प्रभावित हो रहे हैं।
एक तो उस व्यापारी के पास माल आ रहा है और दूसरा अगर वो नगद माल खरीदता है तो उस व्यापारी के पास से नगद पैसा जा रहा होता है। तो दो प्रभावित पक्षकार है यहाँ पर, एक तो माल और दूसरा पैसा। अगर वो व्यापारी उधार माल खरीदता है, जैसे मान लीजिए उदाहरण के लिए हम देखते हैं, मोहन से माल खरीदा, तो यहाँ पर भी हम देखते हैं कि दो पक्षकार प्रभावित हो रहे हैं। नगद तो उस व्यापारी के पास से नहीं जा रहा है, लेकिन दो चीजें हैं, एक तो वो मोहन से माल खरीद रहा है एक पक्षकार, और दूसरा जब वो माल खरीदता है तो माल उस व्यापारी के स्टॉक में आ रहा है। बिल्कुल ऐसी ही कंडीशन बनती है जब एक व्यापारी माल बेचता है। बेचने पर भी दो दशाएँ हो सकती हैं, या तो उधार माल बेचेगा या फिर नगद माल बेचेगा। अगर कोई व्यापारी उधार माल बेचता है, जैसे मान लीजिए मोहन को उधार माल बेचा, तो यहाँ पर दो चीजें प्रभावित हो रही हैं। एक तो मोहन को माल बेचा जा रहा है, वो पाने वाला है। दूसरा, जो व्यापारी माल बेच रहा है उसके स्टॉक से माल कम हो जा रहा है। ठीक इसी तरह अगर नगद माल बेचता है तो यहाँ हम देखते हैं कि नगद माल बेचने पर एक तो नगद अगर बेचता है तो उसके पास पैसा आता है, रोकड़ प्रभावित होती है, और दूसरा माल अगर वो बेच देता है तो उसके स्टॉक में जो माल था वो कम हो जाता है। हमेशा हम देखते हैं कि दो पहलू ही प्रभावित होते हैं, सिंगल एक नहीं, कुछ भी नहीं होता है। एक उदाहरण से अगर हम देख लें, अगर हम कोई संपत्ति खरीदते हैं, कोई भी व्यापारी कोई संपत्ति खरीदता है, जैसे मान लीजिए फर्नीचर खरीदा, फर्नीचर एक स्थायी संपत्ति है, कोई व्यापारी अगर उसको खरीदता है तो यहाँ पर दो चीजें होती हैं। एक तो उसके व्यापार में वो संपत्ति आती है, जिस भी संपत्ति को वो परचेस करता है, खरीदता है। दूसरा पक्षकार अगर वो नगद संपत्ति खरीद रहा है तो उसका जो कैश अकाउंट है, कैश उसके पास जो है वो कम होता है। तो दो पक्षकार यहाँ पर हमको प्रभावित होते दिख रहे हैं, संपत्ति यानी फर्नीचर और दूसरा कैश। ऐसे ही हमने देखा कि प्रत्येक व्यापार में बहुत सारे प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष व्यय होते हैं, जैसे वेतन दिया, कमीशन दिया, किराया दिया, और इसके विपरीत बहुत सारी आय होती हैं, जैसे ब्याज प्राप्त, किराया प्राप्त, कमीशन प्राप्त, इस तरह से। तो हम आगे देखेंगे कि किस तरह से इसमें दो पक्षकार प्रभावित होते हैं। फिलहाल हम जान लें कि हम जिन दो पक्षकारों के बारे में बात कर रहे हैं उनके लिए हम किन शब्दों का प्रयोग करते हैं, किस व्यक्ति को पैसा प्राप्त हो रहा है, किसे माल प्राप्त हो रहा है, माल व्यापार में आ रहा है या जा रहा है, व्यय हम कर रहे हैं या हमको कोई आय प्राप्त हो रही है। हम ये तो समझ गए कि दो पक्षकार होंगे, लेकिन लेखांकन प्रणालियों के अंतर्गत यहाँ पर हम शो कैसे करें कि किसको कितना प्राप्त हुआ, किसने दिया, व्यय कब हुआ, आय को हम कैसे प्रदर्शित करें, ऐसे बहुत सारे प्रश्न हैं। यहाँ पर हम दो शब्दों का प्रयोग करते हैं, एक डेबिट और दूसरा क्रेडिट। सबसे पहले हम ये जान लें कि वास्तव में ये डेबिट और क्रेडिट है क्या। डेबिट यानी कि विकलन, विकलन पक्ष अगर होता है, क्या है ये विकलन पक्ष, कैसे आया ये लेखांकन प्रणालियों के अंतर्गत, इस पर एक नजर डालें तो यहाँ हम पाते हैं कि डेबिट शब्द जो है वो लैटिन भाषा के डेबिटन से बना हुआ है। डेबिटन जिसका अर्थ होता है दे या फिर ड्यू फॉर that. या हम बात करें यहाँ पर कि डेबिट को हम किस तरह से यूज करते हैं, तो हम लेखांकन के एक चिन्ह के रूप में इसको यूज करते हैं, शॉर्ट में जिसको हम डेबिट की जगह डी आर लिखकर प्रदर्शित करते हैं। आगे जब हम क्रियात्मक प्रश्नों को बनाएंगे तो हम देखेंगे कि किस प्रकार हम इसका लेखा करते हैं, और उसके पहले ही हम ये जान लेंगे कि इनके नियम क्या होते हैं। ये तो हमने बात की डेबिट पक्ष की। दूसरे शब्द का हम प्रयोग करते हैं जिसे हम कहते हैं क्रेडिट, और शॉर्ट में एक चिन्ह के रूप में हम इसको सी आर से प्रदर्शित करते हैं। क्रेडिट की अगर हम बात करें तो ये भी डेबिट की ही तरह लैटिन भाषा का एक शब्द है जिसकी उत्पत्ति क्रेडर से हुई है। क्रेडर यानी जिसका अर्थ होता है ख्याति। अब डेबिट क्रेडिट की हिस्ट्री तो हमने समझ ली, लेकिन इसको यूज कैसे करते हैं, लेखांकन में कहाँ पर हम इनका प्रयोग करते हैं, इसके बारे में जानने के लिए आइए हम देखते हैं दोहरा लेखा प्रणाली के अंतर्गत किस तरह से लेखे किए जाएंगे, क्या-क्या इनकी विशेषताएं होंगी, कहाँ-कहाँ पर हम डेबिट और क्रेडिट शब्दों का प्रयोग करेंगे। तो दोहरा लेखा प्रणाली के अंतर्गत हमने देखा कि इसका इतिहास क्या है। एक शाब्दिक अर्थ में अगर हम जानना चाहें तो हम देखते हैं कि जैसे कि नाम से स्पष्ट हो जा रहा है कि दोहरा लेखा प्रणाली डबल एंट्री सिस्टम यानी कि ऐसी प्रणाली जो दो पक्षकारों के आधार पर जिसकी जहाँ पर हम लेखांकन करते हैं और जो ये मान लेती है कि प्रत्येक व्यवहार के दो पक्षकार होते हैं, जिसके बारे में हमने पढ़ा कि या तो वो डेबिट होगा और या फिर वो क्रेडिट होगा। यहाँ पर अगर हम इसकी विशेषताओं को जान लें तो शायद हम इसके बारे में और अच्छे से समझ पाएंगे। दोहरा लेखा प्रणाली की सबसे बड़ी विशेषता ये है कि व्यक्तिगत और अव्यक्तिगत पहलू दोनों को ही अपने अंतर्गत शामिल करती है। अब क्या है ये व्यक्तिगत और अव्यक्तिगत पहलू, इनको देखें तो व्यक्तिगत पहलू के अंतर्गत वो सभी व्यापारिक सौदे शामिल हो जाते हैं जो किसी व्यक्ति विशेष, किसी फर्म विशेष या किसी कंपनी या संस्था विशेष से संबंधित होते हैं। दो व्यक्ति आपस में एक दूसरे दूसरे से व्यापार व्यवहार करते हैं, जैसे मोहन ने सोहन को माल बेचा, या हम यहाँ पर देखते हैं कि ए लिमिटेड ने बी लिमिटेड से माल खरीदा, दो कंपनियां। तो ये जो फर्म होती हैं, ये जो व्यक्ति विशेष होते हैं, इनसे संबंधित जो लेखे होते हैं वो व्यक्तिगत लेखे में आते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात कि अकेला एक व्यक्ति तो सौदा करेगा नहीं, चाहे वो क्रय विक्रय से संबंधित हो, किसी भी लेन देन से संबंधित हो, हमेशा दो व्यक्ति होंगे यानी दो पक्षकार होंगे। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो दोहरा लेखा प्रणाली है वो व्यक्तिगत पहलुओं को तो शामिल करती है, कैसे करती है ये हमने जाना, लेकिन अपने साथ-साथ अव्यक्तिगत पहलुओं पर भी बात करती है। अव्यक्तिगत पहलू क्या है? जिनका व्यक्ति से संबंध तो नहीं है, लेकिन व्यापारिक क्रियाओं के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण स्थान इनका होता है, जैसे कि माल। माल के बारे में हमने पारिभाषिक शब्दावली में पिछले अध्याय में जाना। माल यानी कि ऐसी वस्तु जिसका क्रय पुनः विक्रय के लिए किया जाता है। एक उदाहरण के तौर पर हम देख सकते हैं कि कुर्सी का जो व्यापार करता है एक व्यापारी कुर्सी बेचने का, अगर वो किसी उत्पादक से 100 कुर्सी खरीदता है बेचने के लिए, तो वो 100 की 100 कुर्सियां जो है उसके लिए माल कहलाएंगी। तो माल के संबंध में जो भी लेखे किए जाते हैं, चाहे वो माल को बेचे या फिर माल को खरीदे, वो दोहरा लेखा प्रणाली के अंतर्गत आ जाते हैं। इसी तरह से संपत्तियों का जो क्रय विक्रय होता है वो भी इसके अंतर्गत आ जाता है।
साथ में हम देखते हैं कि बहुत सारे खर्च होते हैं व्यापार में, जैसे हमने एक शॉर्ट में देखा था कि व्यापारी जो है वो कई बार भवन का किराया देगा, किसी व्यक्ति को कमीशन देगा, कर देगा, बहुत सारे टैक्स उसके ऊपर लगते हैं, अपने एम्प्लॉयज़ को सैलरी देगा, मजदूरी देगा, ऐसे बहुत सारे खर्च वो करेगा। साथ में बहुत सारी उसको आय भी प्राप्त होगी। हो सकता है अपने भवन का कुछ हिस्सा वो किराए से दिया हो तो किराया उसको प्राप्त भी तो हो सकता है। हो सकता है कि कुछ धनराशि उसने उधार किसी को दी हो तो ब्याज उसको प्राप्त भी हो सकता है। और ऐसे बहुत से आय हैं जो किसी भी व्यापारी को समय-समय पर होते रहते हैं। तो ये जितने भी खर्च हैं, आय है, व्यय है, लाभ है, हानि है, इन सब में दो पक्षकार होते हैं और इन्हीं दोनों पक्षकारों को दोहरा लेखा प्रणाली के इस पद्धति में शामिल किया जाता है। तो ये दोहरा लेखा प्रणाली की सबसे बड़ी विशेषता है कि ये व्यक्तिगत और अव्यक्तिगत पहलू दोनों को ही अपने आप में शामिल करती है। दूसरी इसकी विशेषता ये है कि निश्चित नियमों के आधार पर लेखा किया जाता है। ऐसा नहीं कि दो पक्षकार है, एक दिया और एक लिया तो हम उसको सीधे-सीधे लिख दिया और बात खत्म। दोहरा लेखा प्रणाली से लेखा करने की बात आती है तो हम पूरा का पूरा गोल्डन रूल फॉलो करते हैं और उसी गोल्डन रूल के अकॉर्डिंग हम लेखांकन की जो पूरी प्रणाली होती है उसके आधार पर लेखे करते हैं। आइए देखें कि वो गोल्डन रूल या स्वर्णिम नियम जिसे हम लेखांकन के कहते हैं वो क्या है। गोल्डन रूल या स्वर्णिम नियम के अंतर्गत दोहरा लेखा प्रणाली ने खातों को तीन भागों में बांट दिया है। कौन-कौन से तीन भाग? व्यक्तिगत खाता जिसे हम कहते हैं पर्सनल अकाउंट, वास्तविक खाता जिसे हम कहते हैं रियल अकाउंट, और तीसरा अवास्तविक खाता जिसे हम कहते हैं नॉमिनल अकाउंट। सबसे पहले हम बात करें व्यक्तिगत खाते की, तो जैसे कि हमने जाना कि एक व्यापार में जो व्यक्तियों से प्रभावित होती है, या तो वो कोई क्रेता व्यापारी है, कोई उत्पादक है, कोई विक्रेता व्यापारी है, इनसे संबंधित जितने भी लेखे होते हैं वो व्यक्तिगत लेखों के अंतर्गत आते हैं। अब कोई व्यक्ति ही सिर्फ नहीं बल्कि हमने ये भी देखा था कि फर्म या कंपनियां जो होती हैं, क्योंकि उनका एक पृथक व्यावसायिक अस्तित्व होता है, इसलिए वो भी व्यक्तिगत खातों के अंतर्गत ही शामिल कर ली जाती हैं। दूसरे खाते की हमने बात की, वास्तविक खाता, रियल अकाउंट, जो कि रोकड़ या माल से संबंधित होता है।
तीसरा होता है अवास्तविक खाता या नॉमिनल अकाउंट, जो कि व्यापार के आय, व्यय यानी कि जो खर्च होते हैं, लाभ या हानि, इस तरह के जो व्यय होते हैं उनसे संबंधित खाता होता है। अब हम देखें कि जिस नियम की हम बात कर रहे हैं, जिस गोल्डन रूल की हम बात कर रहे हैं, वास्तव में वो क्या है। तो सबसे पहले हम बात करें व्यक्तिगत खाते के स्वर्णिम नियम यानी कि golden rule related to personal account. सीधा सीधा नियम ये कहता है कि पाने वाला व्यक्ति डेबिट होता है और देने वाला व्यक्ति क्रेडिट होता है। इस व्यक्तिगत खाते के जो नियम है उसको हम कैसे जनरल में अप्लाई करते हैं, इसे हम देखेंगे नकल बही में। फिलहाल यहाँ पर हम देख लें कि वास्तविक खाता यानी कि रियल अकाउंट का गोल्डन रूल क्या है। तो रियल अकाउंट का गोल्डन रूल कहता है, क्योंकि हमने देखा कि ये रोकड़ या माल से संबंधित होता है। रियल अकाउंट का गोल्डन रूल कहता है रोकड़ या माल यानी कैश या गुड्स अगर व्यापार में आता है तो वो डेबिट कहलाता है, डेबिट में जाता है। और अगर रोकड़ या माल, कैश या फिर गुड्स व्यापार से जाता है तो वो क्रेडिट में होता है, क्रेडिट में हम उसको लिखते हैं। अब हम ये सोच रहे हैं कि आता है या जाता है ये कैसे पता चलेगा? तो सीधी सी बात है कि माल व्यापार में आएगा कब? जब कोई व्यापारी माल खरीदेगा, और दोनों तरह का क्रय इसके अंतर्गत शामिल किया जाएगा, चाहे वो व्यापारी माल को नगद खरीदे या माल को उधार खरीदे, दोनों ही कंडीशन में माल व्यापार में आएगा और इसको according to golden rule debit side में लिखा जाएगा। दूसरा पक्ष, रोकड़ व्यापार में आती कैसे है? तो सीधी सीधी सी बात है कि जब कोई व्यापारी माल नगद बेचता है तो रोकड़ व्यापार में आती है, और जब भी रोकड़ व्यापार में आएगी तो रोकड़ को लिखा जाएगा डेबिट साइड में। दूसरा पहलू, माल व्यापार से जाएगा या रोकड़ व्यापार से जाएगी तो इसको हम लिखेंगे क्रेडिट साइड में। ऐसा कब होगा? माल व्यापार से तब जाएगा जब कोई व्यापारी माल बेचेगा। यहाँ पर भी हम दोनों मेथड यहाँ पे शामिल करेंगे, चाहे व्यापारी उधार माल बेचे या फिर नगद माल बेचे, दोनों ही कंडीशन में व्यापारी के पास से माल जाएगा।
रोकड़ व्यापार से कब जाएगी? जब कोई व्यापारी माल नगद खरीदेगा। अगर मैं माल नगद खरीदूँगी किसी से तो मुझे पैसा तो उसको देना पड़ेगा, मेरे व्यापार से तो पैसा चला जाएगा। तो रोकड़ व्यापार से जाती कब है? जब कोई व्यापारी नगद माल क्रय करता है, नगद माल खरीदता है। तो हमको ये समझ लेना है कि इन दोनों कंडीशंस में जब रोकड़ या माल व्यापार में आए तो हमको उसको डेबिट साइड में लिखना है, जब रोकड़ या माल व्यापार से जाए तो उसको हमको क्रेडिट साइड में लिखना है। प्रैक्टिकली ये होता कैसे है, हम लिखते कैसे हैं, इन सभी बातों को हम विस्तार से नकल बही के अंतर्गत जानेंगे। तीसरा पक्षकार यानी कि अवास्तविक खाता, तीसरी प्रणाली, खाते का तीसरा प्रकार यानी कि अवास्तविक खाता, नॉमिनल अकाउंट। हमने पहले भी देखा कि एक व्यापार में एक व्यापारी बहुत सारे खर्च करता है, उन खर्चों के अलग-अलग नाम होते हैं। कभी हम उसको वेतन कह देते हैं, कभी कमीशन कह देते हैं, कभी ब्याज कह देते हैं, कभी मजदूरी कह देते हैं। ऐसे ही आय भी बहुत सारे होते हैं। कभी एक व्यापारी को किराया प्राप्त होता है, कभी कमीशन प्राप्त होता है, कहीं से भी उसको आय होती है। लाभ होती है व्यापार में, हानियां होती है व्यापार में। इनमें कौन सा नियम लागू होता है? इसमें हमको ध्यान रखना है कि सभी प्रकार की हानियां और सभी प्रकार के व्यय डेबिट साइड में लिखे जाते हैं। सभी प्रकार के लाभ और सभी प्रकार के आय क्रेडिट साइड में लिखे जाते हैं। तो आपने देखा कि दोहरा लेखा प्रणाली किस तरह से एक वैज्ञानिक प्रणाली के रूप में प्रयोग में लाई जाती है और केवल दो पक्ष में लेखा करना है, हमने लिख दिया और खत्म कर दिया, ऐसा नहीं है। बिल्कुल किसी रूल को, किसी कॉन्सेप्ट को फॉलो करते हुए हम दोहरा लेखा प्रणाली के अंतर्गत लेखे करते हैं। यहाँ हमने दोहरा लेखा प्रणाली की दूसरी विशेषताओं को देखा कि ये निश्चित नियम के आधार पर काम करती है। अब अगर हम बात करें इसके तीसरे विशेषता की, तो हम देखते हैं कि ये एक न्यायपूर्ण प्रणाली है। कैसे कह सकते हैं हम ये कि न्यायपूर्ण प्रणाली है? इसके विशेषताओं में हम देख रहे हैं, इसके अर्थ में भी हमने देखा, परिभाषाओं में भी हमने देखा कि प्रत्येक सौदे के दो पक्ष होते हैं और दोहरा लेखा प्रणाली इसी बात पर बल देती है कि भाई दोनों पक्षों में लेखा किया जाना चाहिए, ताकि हमको बहुत आसानी से पता चल जाए कि पाने वाला कौन है, देने वाला कौन है, माल आया कहाँ से, माल गया कहाँ, पैसा आया कहाँ से, पैसा गया कहाँ, खर्च कहाँ पर हुआ।
आय कहाँ से हुई, लाभ कितना हुआ, हानि कितनी हुई, इन सारी बातों की एक विस्तृत जानकारी एक सुचारू रूप से इसका लेखा रखने की बात करती है। इसलिए हम इसको कह सकते हैं कि एक न्यायपूर्ण प्रणाली है।